जिसका तुम्हें था इंतजार जिसके लिए दिल था बेकरार वो घड़ी फाइनली आ गई महरास्टर स्टेट बोर्ड का स्सी क्लास 10 का जो रिजल्ट का ओफिशल डेट है वो एनाउंस हो चुका इस वीडियो को पूरा देखना क्योंकि इसमें मैं easiest way बताऊंगा जिसमें आप अपने रिजल्ट को देख सकते हैं मतलब छे तरीके बताऊंगा एक जगे पे जहां पर आपका रिजल्ट मिल जागा क्योंकि होता क्या जब रिजल्ट आता है न तो बहुत सारा ट्राफिक हो जाता है जितने भी लगब बारत तेरा 14,00,00,00,00 जबने बच्चों ने एक्जाम दिया है वो सारे बच्चे मतलब लाखों बच्चे एक साथ उस ताइम पर आएंगे रिजल्ट देखने के लिए and there's a heavy possibility के वेबसाइट पे आप अपने रिजल्ट नहीं देख पाऊगे तो तो तिरा 6 alternatives उन सभी के बारे में बात करेंगे डिटेल में इसी वीडियो के अंदर तो मैं ने में शिवम जा an educator by choice a certified memory coach a creative learner and हाँ तुम सबका प्यारा भाई इस वीडियो को like कर दो कि तुम्हारा result जोई वो तुम्हें खुशी दे like करते हो तो मुझे खुशी होती है खुशी दे खुशी दे और इस वीडियो को share कर दो क्योंकि इसमें सारी चीज़े डेटेल में बताई गई है description में केवल आपको एक दो link में लेंगे जिससे आपका सारा काम हो जाएगा तो वीडियो को continue करते है learners यह आपका state board का मैंने आपको last time बताया था कि यह आपका वो website है जिसके उपर सारी चीज़े आती है अब यहाँ पर अगर आप clearly देखोगे तो आपको लिखके आ रहा है SSC examination March 2024 results अगर मैं इस पर click करता हूँ अगर मैं इस पर click करता हूँ तो यह कुछ इस website में मुझे लेगे जाता है sscresult.maha sscboot.in बट यहाँ पर लिखके आता है coming soon बागी कुछ नहीं मिलता मुझे लेकिन इसी website पर गर मैं नीचे जाता हूँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन जैसा कि मैं आपको लास्ट वीडियो में ही बताया था कि लेटेस्ट नोटिफिकेशन में जाके हमें चेक करना है और अगर मैं click करता हूँ तो मेरे सामने ये circular open हो जाता है इस circular को आप रीड कर सकते हो इसका जो link है मैं description में दे दूँगा directly वाला link दे दूँगा तो आप रीड कर सकते हो यहाँ पर clearly आपको mention किया हुआ है कि भाई साब 27.05.2024 दोपारी मतलब afternoon 1 p.m को आपका result आएगा और ये वो सारे website यहाँ से copy नहीं होगा इसके लिए मैंने क्या किया कि इन सारे website को ठीक है simply एक तो मैं description में डाल सकता था लेकिन हर बार आप वीडियो पे आते link पे click करते जाते है वीडियो पे आते link पे click करते हो जाते तो हमने क्या किया हमाने हमारा WhatsApp चैनल पे एक हमारे website पे link बना के डाल दिया WhatsApp चैनल अगर अब तक आपने join नहीं किया तो description में आपको पहला ही link मिल जाएगा हमारे WhatsApp चैनल का उसको join कर लो क्योंकि देखो अब हर एक चीज़ का वीडियो बना के तुरण डालना पॉसिबल नहीं लेकिन कोई भी update आता है तो उसको WhatsApp चैनल पर तुरण डाला जा सकता है ठीक है तो उसको join कर लो अब जैसी आप इस link पर click करोगे जो आपको WhatsApp चैनल पर मिलेगा और जो इसको यह link में डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूगा तो आपको देखने को मिलेगा कि हमारे application यह जो हमारे जो भी महारास्टर बोड के website क website link 6 करके सारे link मैंने डाल दिया वो यही links है ठीक है यह वही links है जो डाले हुआ है यह हमारा WhatsApp चैनल का यहाँ पर भी डाला है कि अगर आपने join नहीं किया तो join कर लेना और बाकी तो normal हमारे website के details है ठीक है तो learners इस website पर जाकि जैसे मालवा website link 1 पर click करते हो तो यह आपको यहा दूसरा website sscresult.mkcl.org खुल जाएगा और यह बता रहा है कि इतने देर में आपका result आने वाले है लिंक है जो officially दिया हुआ है स्टेट बूर्ड ने ठीक है अगर आप website link 4 पर click करते हो तो यह I think Digi Locker का link है यहाँ पर भी आपका result देखने को मिल जाएगा देखो यहाँ पर class 12 class 10th coming soon लिखा हुआ है यहाँ पर देखो ठीक है अगर आप website link 5 पर click करते हो तो I think target वालों ने एक link बना है target वाले भी अपने website पर result दिखाने वाले है लेकिन result.targetpublication.org पर ऐसा direct target के website पर नहीं एक अलग इनका क्या बोलते है सब domain बोलते है उसके उपर इनका result आने वाला है तो इस पर आ जाएगा आपको ठीक है और एक और website के अगर बात करो आखरी वाला जो हमें दिया है हमारे board ने वो है tv9marathi.com यहाँ पर भी result आ जाएगा तो यह वो सारे है पर यह देखो आप इधर उदर भटकोगे इससे अच्छा मैंने एक ही link बना के दिया है उस link पर आप कैसा लग रहा है अब मुझे आप बताओ कि आप अपने class 10th के result के लिए कितने excited हो I know कि आप बहुत excited होगे ठीक है मैं आपको इबाद बताओ आपका paper जैसा भी गया हो आपकी मेहनत से गया है ठीक है चाहे आप 100% score कर रहे हो चाहे आप 99% score कर रहे हो 79% score कर रहे हो जो भी 10th का है उससे बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा trust me मैं 9-10 साल से पढ़ा रहा हो बच्चों को और हर टीचर तुमको यही बोलेगा कि 10th के result से इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा बस यह decide करेगा कि तुमने जितनी महनत की उसका तुम्हें कितना फल मिला और लोग तुम्हें बहुत प्रसंसा करेंगे एक महीन है और तुम बहुत चने के जाड़ पर चड़ सकते है नहीं चड़ सकते है तो और अगर तुम्हें बहुत रिजल्ट आएंगे तो लोग तुम्हें बस congratulate करके चले जाएंगे जादा कुछ होगा नहीं पड़ेगा फर्क पड़ेगा कि तुम 12 में कितने नंबर लेकर आ रहे हो मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना फर्त पड़ेगा कि तुम 11 12 में कितने नंबर लेकर के आ रहे हो तुम्हारी understanding कितनी है तुम कोई entrance exam चाहे वो CUET हो चाहे वो MHCET हो चाहे वो JE हो चाहे वो NEET हो वीडियो को यहां तक देख रहे हो तो hit the like button हो समझे इस बात को भईया दिल से बोल रहे है यह जो entrance exam में nda जो भी तुम देने वाले हो उसमें तुम क्या करते हो और उससे भी ज्यादा फरिप पड़ेगा उसका result भी matter करेगा बहुत matter करेगा तुम्हारा life में लेकिन उससे भी ज्यादा matter करेगा कि यह होने के यह होने के 5-7-8 साल बाद तुम अपने जीवन में क्या करते हो तो अगले 10 साल में तुम क्या करने वाले अपने जीवन में वो determine करेगा कि तुम कितने पानी में हो actually ठीक है यह result पे जो number है वो ज्यादा determine नहीं करने वाला है I know people जिन्होंने 10th में बहुत अच् लेता है कैसे आगे बिटता है क्या उसकी environment होती है कैसे उसके दोस्त बनते है वो क्या विचार अपने मन में रखता है उसका क्या attitude है इन चीजों पर depend करता है a single piece of paper matters it matters but at the end तुम उसको कैसे लेते हो उस हिसाब से वो क्या matter करेगा और decide करता है अगर मेरी बात समझ आ रही है मुझे उसके बारे में निपता मुझे उसके बारे में निपता मुझे बस इतना जानना मुझे तुम इतना बताना है कि भाई साब you should be proud of your result चाहे 100% हो 99 हो 67 हो 59 हो 42 हो you should be proud of yourself and you should commit to yourself कि आने वाले 10 साल में मैं इतनी महनत करूँगा मैं इतनी महनत करूँगा कि मचा के रख द है तो मुझे exactly याद नहीं है सोचो ठीक है इतने अच्छे नमबर आये थे I was among the top five in my school बढ़ मुझे first आना था दिली दिल में एक च्छा होता है हर एक बच्चे के होता है मेरे मन में भी था फिर मैं एक government school में गया 11 12 में जहां पर 300-400 बच्चे एक class में होते थे तो मानोगे नहीं बट होते थे वाड़ा में वो स्कूल है ठीक है स्कूल बोलते कॉलेज बोलते जुनियर कॉलेज तो वहां पर मैं गया था और मुझे वहां भी बहुत अच्छे नमबर लाने थे बट वहां पी मैं टॉप नहीं कर पाया और तो मैं तो मैं बताओ 12th standard में जो मेरे 10th standard क all my efforts तो life is going very smooth ठीक है तो यह क्या होता है कि हम क्या determine करके आगे बढ़ते है numbers numbers ज्यादा matter नहीं करते है ठीक है यह बात याद रखना तुम्हारा attitude तुम्हारी personality तुम अपने बारे में क्या सोचते हो how you carry yourself यह चीज़े matter करती है just remember my dear learners you people are my super learners ठीक है यह चीज़े matter करती है all the very best for your result whatsapp channel का link description में कुछ भी update रहेगा फट से वहाँ पर डालूँगा तो उसको join कर लो ठीक है दूसरा हमारे website जिस पर 6 buttons लगा दिया है उसका link description में है एक आखरी बात भाया तुम्हारे साथ है अगर तुम 11th में मेरे पास admission लेना चाहते हो तो you can call on this number और जो मने website दिया उसमे अगर आप आना चाहते हो तो आ सकते हो thank you so much have a good day happy learning learners मचा देना अपने result में और हाँ result वाले दिन हमारे इस channel में लाइव होगा either मैं या फिर निलिमा मैं लाइव आएंगे और आपको सारी चीज़े बताएंगे ठीक है आप लोगा result चेक करेंगी और हाँ अभी मैं एक वीड लिंक रहेगा गूगल पॉम को वहां पर अपने result को पोस्ट कर देना मुझे बहुत अच्छा लगया thank you so much happy learning